Hello my dear friends, हमारे YouTube channel SBSV Academy में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करते हैं Consumer Electronics की थ्योरी क्लास के लेसन टू के बारे में। तो दोस्तों, जिन लोगों ने अभी तक Consumer Electronics का लेसन वन नहीं देखा तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, वहां से देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, तो हम शुरू करते हैं ये वीडियो। दोस्तों, आज हम बात करते हैं lesson two, hi fi stereo system. तो दोस्तों, इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे हाई फाई stereo पुनरुत्पादन, reproduction of hi fi stereo. तो दोस्तों, इसमें क्या होता है, सबसे पहले हम इसके बारे में बात करेंगे। stereo सिग्नल को टेप माइक स्विच के माध्यम से दो अलग-अलग चैनल्स से फीड किया जाता है। stereo सिग्नल को टेप माइक स्विच के माध्यम से, जो टेप माइक स्विच होता है उसके माध्यम से अलग-अलग एम्पलीफिकेशन चैनल्स में फीड किया जाता है। और दोस्तों, इसमें आगे कहा गया है, इस एम्पलीफायर सिस्टम में low noise, high gain, pre amplifiers, equalisers, XR आवृत्ति अनुक्रिया प्राप्त करने हेतु डिजाइन किए गए एम्पलीफायर, मैचिंग ट्रांसफार्मर, बैलेंसिंग परिपथ इत्यादि होते हैं। दोस्तों, इसमें कहा गया है एम्पलीफायर सिस्टम में low noise, high gain, pre amplifiers, equalisers, XR आवृत्ति अनुक्रिया प्राप्त करने हेतु डिजाइन किए गए एम्पलीफायर, मैचिंग ट्रांसफार्मर, बैलेंसिंग परिपथ इत्यादि होते हैं। और दोस्तों, इसमें आगे कहा गया है मैचिंग ट्रांसफार्मर के सेकेंडरी को उस चैनल के लाउडस्पीकर से कनेक्ट किया जाता है। जो मैचिंग ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी होती है उसको चैनल के लाउडस्पीकर से कनेक्ट किया जाता है। हाई फाई सिस्टम में लाउडस्पीकर में बूफर व ट्विटर का प्रयोग किया जाता है। जो हाई फाई सिस्टम होता है लाउडस्पीकर में बूफर या ट्विटर का प्रयोग किया जाता है। और दोस्तों, इसमें आगे कहा गया है इस सिस्टम को इस प्रकार डिजाइन किया जाता है जिससे फ्लैट फ्रिक्वेंसी रिस्पांस 40 हर्ट्ज से 15 किलो हर्ट्ज, एक decibel low distortion, high S N R sound noise ratio, S N R इसको शॉर्ट में कहते हैं, 50 डेसिबल से अधिक, डायनेमिक रेंज 80 डेसिबल से अधिक प्राप्त होती है। अर्थात हाई फाई सिस्टम के सभी अभिलक्षण प्राप्त होते हैं। दोस्तों, अब हम डायग्राम के बारे में बात कर लेते हैं।
दोस्तों यहाँ पर यह है टेप प्लेबैक, यह है डिस्क प्लेबैक, यह है माइक्रोफोन्स और दोस्तों यह है pre amplifier, equaliser, amplifier, matching circuit. यहाँ पर दोस्तों लाउड स्पीकर लगे, ये लाउड स्पीकर लगा है, ये भी amplifier, equaliser, amplifier, matching circuit, ये दोस्तों बैलेंसिंग कंट्रोल है। दोस्तों ये हो गया है राइट चैनल, ये हो गया है लेफ्ट चैनल। दोस्तों इस प्रकार ये हमारा हाई फाई रिप्रोडक्शन सिस्टम का ब्लॉक डायग्राम हो गया है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं difference between noise and distortion के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले हम करते हैं नॉइस के बात। Noise consist of signal outside the wanted signal, अर्थात दोस्तों नॉइस में क्या होता है, नॉइस का तात्पर्य उन बाहरी सिग्नलों से है जो वांटेड सिग्नल को प्रभावित करते हैं। दोस्तों डिस्टॉर्शन में क्या होता है, वांटेड सिग्नल में ही डिफॉर्मेशन उत्पन्न हो जाना अर्थात उसका शेप चेंज हो जाना डिस्टॉर्शन कहलाता है। और दोस्तों नॉइस में क्या होता है, नॉइस एक एक्सटर्नल अफेयर है, अर्थात वांटेड सिग्नल के अलावा अन्य आसपास के वांछित सिग्नल के प्रभाव को नॉइस कहा जाता है। और दोस्तों डिस्टॉर्शन में क्या होता है, डिस्टॉर्शन सिग्नल को इंटरनल अर्थात अंदरूनी अफेयर है। और दोस्तों नॉइस के बारे में और कहा गया है, ऑडिबल नॉइस दो प्रकार की होती है, एक होती है इन्वायरमेंटल तथा एक होती है इलेक्ट्रिकल। दोस्तों डिस्टॉर्शन पांच प्रकार के होते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं नॉइस के बारे में। शील्डिंग, ग्राउंडिंग, ट्रैप परिपथ, डिकपलिंग परिपथ, servo system, mechanical, mechanical filter, stabilised power supply, S N R improving methods like Dolby method इत्यादि का प्रयोग करके नॉइस को कम किया जाता है। और दोस्तों इसमें आगे कहा गया है डिस्टॉर्शन के बारे में, अच्छी डायनेमिक रेंज वाले प्रवर्धक परिपथ का उचित design, negative feedback system, stereophonic system द्वारा डिस्टॉर्शन को एक परसेंट से भी कम किया जा सकता है। और दोस्तों नॉइस के बारे में और कहा गया है, इसको डेसिमल में व्यक्त किया जाता है। नॉइस को साउंड नॉइस रेशियो एसएनआर के रूप में अधिकतर व्यक्त किया जाता है। अच्छी क्वालिटी सिस्टम का एसएनआर 50 डेसिबल से कम नहीं होना चाहिए। अब दोस्तों डिस्टॉर्शन के बारे में कहा गया है, इसको परसेंटेज के रूप में व्यक्त किया जाता है। एक परसेंट से कम डिस्टॉर्शन के को टॉलरेंस माना जाता है।
तो दोस्तों, ये तो हमारे हो गए नॉइस और डिस्टॉर्शन में अंतर। दोस्तों, अब हम बात करते हैं डॉल्बी सिस्टम के बारे में। दोस्तों, इसमें क्या होता है, डॉल्बी नॉइस रिडक्शन सिस्टम किसी सिस्टम एसएनआर को बेहतर बनाने की तकनीकी है। जो डॉल्बी नॉइस रिडक्शन सिस्टम है वो किसी सिस्टम एसएनआर को बेहतर बनाने की तकनीकी है, जिसमें रिकॉर्डिंग के समय प्री एम्फेसिस व फ्लाई बैक के समय डी एम्फेसिस का यूज किया जाता है। दोस्तों, डॉल्बी सिस्टम में रिकॉर्डिंग के समय प्री एम्फेसिस व फ्लाई बैक के समय डी एम्फेसिस का यूज किया जाता है। और दोस्तों, इसमें आगे कहा गया है, डॉल्बी लेबोरेटरीज द्वारा विकसित नॉइस रिकॉर्डिंग सिस्टम की श्रेणी में से एक है, जिसको एनालॉग ऑडियो टेप रिकॉर्डिंग हेतु प्रयोग के लिए विकसित किया गया था। अब दोस्तों हम बात करते हैं डॉल्बी डिजिटल के बारे में। इसमें दोस्तों क्या होता है, डॉल्बी डिजिटल एक डिजिटल ऑडियो कोडिंग तकनीकी है। दोस्तों, जो डॉल्बी डिजिटल है वो एक डिजिटल ऑडियो कोडिंग तकनीक है, जिसमें कुछ क्वालिटी साउंड उत्पन्न करने हेतु आवश्यक डाटा की मात्रा को कम किया जाता है। इसमें क्वालिटी साउंड उत्पन्न करने के लिए डाटा की मात्रा को कम किया जाता है। डॉल्बी डिजिटल इस बात का लाभ उठाती है कि कान साउंड को किस प्रकार प्रोसेस करते हैं। और दोस्तों, इसमें आगे लिखा है, डॉल्बी डिजिटल को डीवीडी, एचडीटीवी, डिजिटल केबल तथा सैटेलाइट ट्रांसमिशन में यूज किया जाता है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं फिडेलिटी के बारे में। दोस्तों, अब हम बात करते हैं फाइडेलिटी के बारे में। इसमें दोस्तों क्या होता है, ऑडियो सिस्टम में इसको साउंड को फेथफुली रिप्रोड्यूस करने के तात्पर्य में यूज किया जाता है। जो ऑडियो सिस्टम है उसको साउंड को फेथफुली रिप्रोड्यूस करने के तात्पर्य में यूज किया जाता है। अतः किसी ऑडियो सिस्टम की आउटपुट सिग्नल में उन सभी अभिलक्षणों को रिप्रोड्यूस कर देने की क्षमता जो इनपुट सिग्नल में मौजूद हैं उसकी फिडेलिटी कहलाती है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं ध्वनि अनुरणन, एकॉस्टिक रिवाइब्रेशन के बारे में। इसमें दोस्तों क्या होता है, ध्वनि तरंगों के किसी बंद कमरे में दीवारों, छत व दरवाजों से बार-बार टकराने के बाद धीरे-धीरे क्षीण होता है। ध्वनि तरंगों के किसी बंद कमरे में दीवारों, छत व दरवाजों से बार-बार टकराने के बाद धीरे-धीरे क्षीण होता है। जो ध्वनि तरंगें होती हैं वो बंद कमरे में दीवारों, छत और दरवाजों से बार-बार टकराने के बाद क्षीण हो जाती हैं। और आगे लिखा है, अतः साउंड का सोर्स समाप्त होने के बाद साउंड का धीरे-धीरे क्षीण होना रिवाइब्रेशन कहलाता है।
और दोस्तों इसमें आगे कहा गया है, साउंड के प्रारंभिक मान से उसके 10 की पावर माइनस छः कम हो जाने में लगने वाला समय रिवाइब्रेशन टाइम कहलाता है। और दोस्तों इसमें आगे कहा गया है, अधिक रिवाइब्रेशन से ध्वनि की गुणवत्ता में कमी आ जाती है। जब अधिक रिवाइब्रेशन हो जाता है तो ध्वनि की गुणवत्ता में कमी आ जाती है। किसी कंसर्ट हॉल में रिवाइब्रेशन समय दो सेकंड तथा लेक्चर हॉल में 0.5 सेकंड के आसपास होता है। जो कंसर्ट हॉल होता है उसमें रिवाइब्रेशन का समय दो सेकंड तथा लेक्चर हॉल में 0.5 सेकंड के आसपास होता है। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं पब्लिक एड्रेस सिस्टम के बारे में। इसमें दोस्तों क्या है, पब्लिक एड्रेस सिस्टम या पीए सिस्टम एक विद्युत ध्वनि सिस्टम होता है। जो पब्लिक एड्रेस सिस्टम है वो विद्युत ध्वनि सिस्टम होता है, जहां ध्वनि को माइक्रोफोन द्वारा विद्युत सिग्नल में कन्वर्ट किया जाता है। इसमें ध्वनि सिग्नल को माइक्रोफोन द्वारा विद्युत सिग्नल में कन्वर्ट किया जाता है। और दोस्तों इसमें आगे लिखा है, तथा फिर इस विद्युत सिग्नल को एम्पलीफायरों द्वारा एम्पलीफाई व प्रोसेस किया जाता है तथा यह प्रोसेस्ड सिग्नल लाउडस्पीकर को फीड करके पुनः ध्वनि का पुनरुत्पादन किया जाता है। इस एम्पलीफाई ध्वनि को लार्ज गैदरिंग में श्रोता आराम से सुन सकते हैं। दोस्तों ये है पब्लिक एड्रेस सिस्टम का ब्लॉक डायग्राम। देखिए दोस्तों ये है माइक्रोफोन, ये है दोस्तों मिक्सर, फिर वोल्टेज एम्पलीफायर, फिर process circuit, driver amplifier, power amplifier, matching transformer और दोस्तों ये हमारा लाउड स्पीकर लगा हुआ है। तो दोस्तों ये तो हो गया हमारा पब्लिक एड्रेस सिस्टम का ब्लॉक डायग्राम। तो दोस्तों Consumer Electronic का हमारा लेसन टू कंप्लीट हो गया है। तो दोस्तों जिन लोगों ने अभी तक हमारे telegram channel SBSV Academy को ज्वाइन नहीं किया है तो दोस्तों ज्वाइन कर लें, क्योंकि वहां पर आपको बी टी यू पी द्वारा ऑफिशियल नोटिस तथा अन्य जानकारी दी जाती है। दोस्तों अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।